Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में आप 67वीं bpsc और Cdpo के लिए bihar current affairs 2021 से Top 25 क्वेश्चन देखने वाले हो। एक बात समझ लीजिएगा, जो अभी आप क्लास देख रहे हो एमसीक्यूज़ का, इससे पहले इन सारे पॉइंट्स को अच्छे से पढ़ा दिया गया है। अगर अभी तक आपने उसे नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप उसे भी एक बार देख लीजिएगा। फिर आप 25 में 25 मार्क्स जरूर लाएंगे, इतना मेरा भरोसा है। अगर आपने उसे अभी तक नहीं देखा तो आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। और अगर आपको 2021 current affairs Bihar special से अच्छे से पता हो तो फिर आप देखिए आज का क्लास में आपको कितना मार्क्स आता है। आइए देखते हैं आज का पहला सवाल। सबसे फर्स्ट में है कि किस विभाग ने अर्जुन पुरस्कार विजेता शूटर, जिनका कि नाम है श्रेयसी सिंह, जो कि आपको पता होना चाहिए, ये विधायक हैं बीजेपी की जमुई जिला से। श्रेयसी सिंह को पोषण, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता से संबंधित जन जागरूकता लाने के लिए सद्भावना दूत बनाया है किस विभाग ने? ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, समाज कल्याण विभाग के द्वारा श्रेयसी सिंह को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार के किस सरकारी कंपनी ने बिहार के 1.17 करोड़ छात्रों को मिड डे मील में दूध देने के का जो प्रस्ताव है वो रखा है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कॉम्फेड, नाम ध्यान रखिएगा। 1.17 करोड़ छात्रों को दिया जाएगा मिड डे के तहत दूध। लालू प्रसाद यादव की जीवनी पर आधारित पुस्तक जिसका कि नाम है गोपालगंज से रायसीना मेरी राजनीतिक यात्रा के लेखक कौन है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा सही जवाब, नलिनी वर्मा उनका नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक महत्वपूर्ण फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने बिहार सिविल सर्विसेज के किस नियम को निरस्त कर दिया था? तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा सही जवाब, फाइव ए को निरस्त कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बच्चों के अवैध व्यापार को रोकने के लिए बिहार किस राज्य के साथ मिलकर कार्य करेगा? राजस्थान के साथ मिलकर। ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। बिहार में उगाए जा रहे काले गेहूं की प्रजाति का विकास किस इंस्टीट्यूट में किया गया है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, national agro food biotechnical technology institute में। ठीक है, national agro food biotechnology institute में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार रणजी टीम के किस खिलाड़ी ने एक सत्र में सबसे ज़्यादा 68 विकेट लेकर बिशन सिंह देवी का 44 वर्ष पुराना रिकॉर्ड, जो कि 64 विकेट उन्होंने लिया था, उनका रिकॉर्ड तोड़ दिया है? तो उसका नाम आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे आशुतोष अमन हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, आशुतोष अमन ने बिशन सिंह देवी का 44 साल पुराना रिकॉर्ड, जिसमें कि उन्होंने 64 विकेट लिया था, उनको तोड़कर 68 विकेट लेने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है। किसने? आशुतोष अमन ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस स्थान पर doctor A P J Abdul Kalam science centre बनाने का प्रस्ताव है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, राजेंद्र नगर। कहाँ पर? तो पटना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सोशल साइट की मदद से बिहार सरकार को मौसम के पूर्वानुमान की जानकारी देंगे? देखिए, किस सोशल साइट की मदद से बिहार सरकार किसान को मौसम के मौसम के बारे में पहले से जानकारी प्रदान करेगा? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाए, नहीं बी नहीं, डी हो जाएगा, फेसबुक नहीं बल्कि व्हाट्सएप के थ्रू। ऑप्शन नंबर नाइन का डी हो जाएगा, व्हाट्सएप के थ्रू दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन बिल्डिंग कांग्रेस द्वारा बिहार के किस भवन को स्टेट ऑफ आर्ट का पुरस्कार मिला है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, बिहार पुलिस मुख्यालय अशोका कन्वेंशन सेंटर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस स्थान पर बिहार का पहला चाइल्ड फ्रेंडली पुलिस स्टेशन खोला गया है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बिहार शरीफ में खोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस जिले में गुप्तकालीन ईंट और सिक्के का अवशेष मिला है? ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा, मधुबनी जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना नगर निगम के द्वारा घरौंदा से घर की ओर नामक एक अभियान चलाया जा रहा है। आपको बताना है कि यह अभियान किससे संबंधित है, मकान से, शिक्षा से, सड़क से या फिर स्वच्छता से। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, शिक्षा से संबंधित है। कौन सा? घरौंदा से घर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध की एक प्रतिमा राजगीर में लगाई गई है, इसकी ऊंचाई बताना है कि कितने फीट में है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब, सत्तर फीट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी एन मंडल विश्वविद्यालय मधेपुरा के किस संस्थापक कुलपति सह राज्यसभा व लोकसभा के पूर्व सांसद का निधन हो गया है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, प्रोफेसर रमेंद्र कुमार यादव जी का निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में किस तिथि से सोने के आभूषणों पर हॉलमार्किंग की अनिवार्यता कानून लागू होगी? लागू हो गई नहीं, लागू हो चुकी है, ये आपको जानना है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब। 16 जून 2021 से बिहार में जो सोने का आभूषण होता है उस पर हॉलमार्किंग का जो नियम है वो मतलब अनिवार्य कर दिया गया, तो उसे करना ही, हॉलमार्किंग लगाना ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में पथ निर्माण विभाग की सड़कों के सतत एवं उत्कृष्ट संधारण के उद्देश्य से आम नागरिकों द्वारा सड़कों से संबंधित सुझाव एवं शिकायत दर्ज करने के लिए किस ऐप का किस ऐप को विकसित किया गया है? ऑप्शन आप यहाँ पे देख लीजिए, अपना जवाब बताइए क्या होगा।
ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए सही जवाब है, बिहार पथ संधारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बार बिहार के किस उत्पाद को निर्यात के लिए फाइटोसैनिटरी सर्टिफिकेट दिया गया है? शाही लीची, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। फाइटोसैनिटरी सर्टिफिकेट दिया गया है शाही लीची को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि हैथकॉन का आयोजन करने वाला देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय कौन है? आप अपना जवाब अच्छे से बताइएगा। बिहार कृषि विश्वविद्यालय मधुबनी का, दरभंगा का, सबौर का या फिर गया का? देखिए यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर। और ये आप जान लीजिए, सबौर जो है अगर पूछ ले कि एग्जाम में कहाँ पर है कहाँ पर नहीं, आप अपने खुद के लिए जान लीजिए, भागलपुर में है, कंफ्यूज नहीं करना है। सबौर कहाँ पर? भागलपुर में। बहुत सारे स्टूडेंट को सबौर नाम से भी कंफ्यूजन होता है, पता नहीं कहाँ पे है। देखिए, ग्लोबल एसोसिएशन ऑफ फिजियोथेरेपी का राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन बना है? ऑप्शन ए हो जाएगा सही जवाब, डॉक्टर प्रभात रंजन को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय कौन सा? समस्तीपुर का, कि किस कॉलेज को महाझींगा मछली बीज उत्पादन का केंद्र बनाया गया है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा सही जवाब, फिशरीज कॉलेज ढोली ढोली जो कि मुजफ्फरपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस लेखक के द्वारा लिखित पुस्तक जिसका नाम है 1232 kilometre the long journey home में बिहार के सात प्रवासी श्रमिकों का यात्रा का वर्णन किया गया है? ऑप्शन ए हो जाएगा, विनोद कापड़ी उनका नाम है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के कितने जिले में एकलव्य विद्यालय खोला जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, बिहार के तीन जिलों में खुलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार सरकार द्वारा टीबी मुक्त रखने का जो लक्ष्य है वो कब तक रखा गया है? तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, बी हो जाएगा सही जवाब, 2025 तक रखा गया है। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, जीएसटी काउंसिल ने सोना और कीमती पत्थरों की आवाजाही पर विचार करने के लिए पुनर्गठित ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स, जिसे कि आप इंग्लिश में जीओएम के नाम से जानते हैं, उन्होंने बिहार के किस मंत्री को सदस्य मनोनीत किया? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, तारकिशोर प्रसाद, जो कि बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं और वे भाजपा से रिलेटेड हैं। तो फ्रेंड्स, अभी आपने टॉप 25 क्वेश्चन देखा जो कि आपके बिहार करेंट अफेयर्स 2021 का था। अगर एक बार आपको फिर से बता दिया जा रहा है, अगर अभी तक आपने इन सारे चीज़ को नहीं पढ़ा है तो नीचे प्लेलिस्ट बना, नीचे आपका डिस्क्रिप्शन है, उसमें हर मंथ का करेंट अफेयर्स 2021 का बिहार से रिलेटेड काफ़ी अच्छे से बताया गया है, दिया हुआ है, आप उसे एक बार देख लीजिए। उसके बाद अगर आपका 25 में एक भी नंबर कम अभी आ रहा होगा तो आप उस क्लास को देखेंगे तो 25 बाई 25 आपका आना तय है, इसमें कोई भी डाउट करने वाली बात नहीं है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको क्लास अच्छा लगा होगा, 67th bpsc की आप तैयारी कर रहे होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। काफ़ी सारा प्रैक्टिस सेट अपलोड किया गया, आप उसे भी देख लीजिएगा। 67th bpsc Cdpo के लिए जितना ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल होगा आपके लिए प्रोवाइड करवाया जाएगा। ऐसे ही बने रहिए ABC ACADEMY के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक्स।